जय हिंद दोस्तों, आप देख रहे हैं Defence Gyan यूट्यूब चैनल। आज हम जानेंगे किस तरीके से भारत में जो क्रिमिनल एक्टिविटी के लोग हैं उनको ए के फोर्टी सेवन, ए के फिफ्टी सिक्स और जो ऑटोमेटिक वेपन्स है किस प्रकार से उनको मिल जाते हैं, किस प्रकार से वो जो हैंड ग्रेनेड होते हैं उनको भी अरेंज कर लेते हैं और किस प्रकार से ये सारे हथियार जो है पाकिस्तान से स्मगल होके आते हैं। और उन्होंने एक नया तरीका खोजा है स्मगलिंग के लिए भारत में जो हथियार आते हैं उनकी सप्लाई के लिए। और ये भी जानेंगे कि किस प्रकार से भारतीय सेना के जो चीफ हैं एम एम नरवणे सर, वो डायरेक्ट जो है चीन के बॉर्डर पर पहुंच चुके हैं। सबसे पहले जानते हैं जो DefenceNews निकल के आ रही है, जो इंडियन आर्मी के चीफ हैं एम एम नरवणे सर, वो डायरेक्ट ही जो फायर एंड फ्यूरी कॉप्स है, जो 14 कॉप्स है जिसकी जिम्मेदारी है लेह लद्दाख जो है, पूर्वी लद्दाख जो है उसकी सुरक्षा करना चीन से, और चीन की जो एल ए सी है वहाँ पे लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल, उसको पूरी तरीके से सुरक्षित रखना, किसी भी चीनी हमले से बचाना। तो उसका दौरा करने गए थे हमारे आर्मी चीफ और वो उस टाइम पे बिल्कुल अग्रिम चोटियां हैं, एकदम रेचन ला है, रेजांग ला है, मुखपरी है, उस इलाके तक पहुंच गए हैं जो कि करीब करीब चौदह हज़ार फुट की ऊंचाई से ज़्यादा है, जहां पे जो टेम्परेचर है माइनस फोर्टी तक पहुंच जाता है ठंडों में। और आप सोच रहे हैं कि अभी भारत में थोड़ी बहुत ठंड पड़ी थी, थोड़ी हवा चली थी इधर को नॉर्थन इंडिया में, तो हम सभी कितना कह रहे थे कि ठंड पड़ रही, ठंड पड़ रही, लेकिन भारत की सेना के जो जवान हैं माइनस फोर्टी डिग्री में भी तैनात हैं। बेशक उनको सारी सुविधाएं प्रोवाइड कर रही है इंडियन आर्मी, जो वर्ल्ड क्लास हैं और जो भी टेक्नोलॉजी, हाईटेक टेक्नोलॉजी चाहिए उनको प्रोवाइड की जा रही है, लेकिन आप फिर भी समझिए कितनी ठंड होती है उस टाइम पे भी भारतीय सेना के जवान जो है भारत माता की रक्षा कर रहे हैं। तो इसी बात का जायजा लेने के लिए हमारे आर्मी चीफ गए थे कि किसी भी प्रकार की कोई प्रॉब्लम तो नहीं आ रही है सैनिकों को, और इससे जो सैनिक तैनात हैं वहाँ पे उनका मनोबल बढ़ेगा। दूसरा जो है, चीन और जो इंडिया दोनों की सेनाएं पीछे हटने का नाम नहीं ले रही हैं। चीन तो बिल्कुल ही नाम नहीं ले रहा है, तो भारत की सेना भी बिल्कुल डटी हुई है और जो चीनी है उनकी हालत पस्त होने लग गई है। लेकिन इस सर्दी भारतीय सेना को वहाँ पे तैनात रहना पड़ेगा। इससे भारतीय सेना पर काफ़ी ज़्यादा जो है फाइनेंशियल जो है बोझ पड़ रहा है, लेकिन उसको हमें उठाना पड़ेगा। तो अब जानते हैं किस तरीके से पाकिस्तान जो है भारत में हथियारों की सप्लाई कर रहा है, जो इलीगल हथियार हैं उनको भेज रहा है, जिनमें ऑटोमेटिक हथियार भी हैं, हैंड ग्रेनेड हैं, कई प्रकार की पिस्टल हैं, बरेटा है, ग्लॉक है, और ये जो ए के फोर्टी सेवन, ए के फिफ्टी सिक्स जैसे हथियार भी आ रहे हैं। वो इसको भारत में सप्लाई करने के लिए देखिए, क्योंकि जम्मू कश्मीर से लेके जो गुजरात है वहाँ तक ऑलमोस्ट जो सीमा है, खासकर पंजाब तक, तो बिल्कुल उस पर तारबंदी हो चुकी है, इलेक्ट्रिक फेंसिंग भी है और काफ़ी अच्छी खासी लाइट है, तो जो कोई भी क्रॉस उसको नहीं कर सकता। तो इसका जो है तोड़ निकाल लिया है पाकिस्तान ने। वो अब चाइनीज ड्रोन का इस्तेमाल कर रहा है जो करीब करीब दस केजी तक वजन को ले जाते हैं। और बाकायदा अभी एक दो दिन पहले ही चाइना के जो ड्रोन है जो पाकिस्तान यूज कर रहा था, पाकिस्तान की I S I जो आर्मी है उसने भारतीय जो इलाका है वहाँ पे ग्यारह जो हैंड ग्रेनेड हैं बहुत ही खतरनाक वाले, उनको एक प्लास्टिक के बॉक्स में ड्रोन की मदद से गिरा दिया था भारतीय सीमा में। लेकिन उस टाइम पे बीएसएफ ने उनको देख लिया और उस पर गोली चलाई, तो वो जो पैकेट है जो बीएसएफ ने रिसीव कर लिया, मतलब उन्होंने जब्त कर लिया, तो उसमें हैंड ग्रेनेड थे ग्यारह। तो आप समझ सकते हैं कि पाकिस्तान जो है ड्रोन का इस्तेमाल कर रहा है, क्योंकि वहाँ से अब जो है कोई इंसान जो है वो क्रॉस करके नहीं आ सकता भारतीय सीमा में, तो इस वजह से अब वो चाइनीज़ ड्रोन का इस्तेमाल कर रहे हैं। और ये जो ड्रोन है काफ़ी आसानी से कई असॉल्ट राइफल या कई एक बार में ही कई सारी पिस्टल, कई सारे जो मतलब कारतूस होते हैं उनको लेके आ जाते हैं। और जो पाकिस्तान के भारत में जो सूत्र हैं, यही हथियार आगे चल के भारत में जो क्रिमिनल एक्टिविटी के लोग हैं, जो क्राइम करते हैं, उनके हाथों में जाते हैं। आगे ये बहुत बड़ा रैकेट होता है, ये सब सप्लाई हो जाते हैं। यही हथियार आतंकवादियों के पास जाते हैं और वो भारत में हमला करने में इनका इस्तेमाल करते हैं। तो क्या इसका तरीका है, इसका तोड़ निकालने के लिए भारत को क्या करना चाहिए, कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा लें, क्योंकि हम आपके लिए ऐसी वीडियो लाते रहते हैं। तो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।